हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizen Z चैनल पर और masters of horror season 3 में आज आप देखने वाले हो इसका sixth episode new year's day. इसके डायरेक्टर हैं डैरन लिन बोसमैन, जो बना चुके हैं Saw 2, Saw 3, Saw 4 और स्पाइरल। एपिसोड बेस्ड है पॉल कीन की short story the dead time के ऊपर। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। कहानी शुरू होती है एक जनवरी को, यानी कि नए साल के पहले दिन। हेलन नाम की लड़की सुबह साढ़े चार बजे ही जाग गई क्योंकि बाहर से लगातार पुलिस सायरन्स की आवाज आ रही थी। कल रात ये पार्टी में थी और रात को इसने कुछ ज्यादा ही पी ली थी, तो अभी तक उसका हैंगओवर हो रहा है। वो नींद की गोली खाकर फिर से सोना चाह रही थी, लेकिन गोलियां सारी खत्म है। नींद की गोली ये इसलिए खाती है क्योंकि अभी कुछ महीने पहले ही इसके भाई की डेथ हो गई थी, तो उसके गम में इसे नींद नहीं आती। फिलहाल ये एक अपार्टमेंट में रहती है जहां पर इसका रूममेट है इसका दोस्त एडी। अब जैसे ही वो खड़ी हुई उसे सब कुछ घूमता हुआ दिखा, इसलिए वो जल्दी से उल्टी करने भाग गई। और तब हमने देखा कि इसके पास एक पालतू स्पाइडर है। अभी वो ठीक से संभली भी नहीं थी कि तभी अचानक बाहर से गोली चलने की आवाज आई और कोई लड़की बहुत जोर से चिल्लाई। हेलन ने जल्दी से लाइट ऑन की, लेकिन लाइट थी नहीं। तभी एक सर्च हेलीकॉप्टर वहां से गुजरा और पूरे शहर में अलार्म्स बजने लगे। तब जाकर हेलन ने विंडो से बाहर देखा तो वो देखती रह गई क्योंकि पूरा शहर जल रहा था। गोलियां चल रही थी, लोग चिल्ला रहे थे, हर तरफ केओस था। ऐसा इसलिए क्योंकि ज़ॉम्बी Apocalypse स्टार्ट हो चुका है। एक केमिकल प्लांट में आग लग गई तो वहां से एक ऐसा केमिकल रिलीज हो गया जिससे ज्यादातर आबादी ज़ॉम्बीज में बदल गई। मुर्दे भी फिर से जिंदा हो गए। ये बात हजम करने के लिए हेलन ने थोड़ा पानी पिया, लेकिन फिर वो भी उगल दिया। इसके बाद उसने एडी के दरवाजे पर नॉक करके उसे जगाना चाहा, पर कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। तब एक कैंडल लेकर वो अपनी पड़ोसन के रूम में गई तो वहां पर उसे मिला सिर्फ खून, हर तरफ खून ही खून। दहशत में भागते हुए वो वापस आई और इस बार उसने एडी के रूम का दरवाजा ही तोड़ दिया तो वहां पर भी सिर्फ खून ही था। अब पैनिक में आकर उसने जेम्स के पास फोन मिलाया, पर उसने फोन उठाया नहीं। जेम्स वो लड़का है जिसे ये पसंद करती है और कहीं से कोई जवाब नहीं मिल रहा था, इसलिए उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। तभी उसके दरवाजे पर कोई बहुत तेज नॉक करने लगा। उसने जाकर देखा तो पता चला कि उसकी पड़ोसन दरवाजे पर अपना सर पीट रही थी। डर के मारे वो खुद को एडी के रूम में लॉक करके बैठ गई और फिर उसे याद आने लगी कल रात की बातें। ये इसे बीच बीच में बार बार याद आएंगी, इसलिए मैं एक ही बार में पूरी मेमोरी आपको बता देता हूँ। तो कल शाम इसकी पड़ोसन का बेटा केविन इसके साथ बैठा था। तभी एडी आया और उसने बहाना लगाकर केविन को भेज दिया, पर जाते जाते केविन ने देखा कि हेलन की स्पाइडर मर चुकी है, लेकिन अभी जब हमने देखी थी तो वो चल रही थी।
यानी कि मरे हुए जानवर भी फिर से जिंदा हो रहे हैं और इंसेक्ट्स भी। तो हेलन का भाई भी जरूर जिंदा हो गया होगा। खैर केविन को एडी ने इसलिए भेजा क्योंकि वो नहीं चाहता कि हेलन इस रूम में सड़ती रहे। वो इसे एक पार्टी में ले जाना चाहता है जहां पर जेम्स भी आएगा। बस इसी वजह से ये भी तैयार होकर चल दी। पार्टी में इसे मिली इसकी बेस्ट फ्रेंड क्रिसी, पर ये वेट कर रही थी जेम्स का। क्रिसी इसकी बचपन की दोस्त है और एकदम इसकी बहन की तरह है, लेकिन इसके भाई की मौत के बाद से वो एक बार भी इससे मिलने नहीं आई। पर हेलन को इससे कोई शिकायत नहीं है। उसे पता है कि क्रिसी ही इकलौती है जो सच में उसकी केयर करती है। ये कैसी केयर है भाई? क्रिसी ये भी जानती है कि हेलन जेम्स को पसंद करती है और ये बात जेम्स भी जानता है। जब जेम्स आया तो हेलन उससे मिली और वो भी अच्छा खासा प्यार दिखा रहा था जैसे इसका बॉयफ्रेंड हो। और जब इसने हिम्मत करके उसे I love you बोला तो उसने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि वो तो हिचकने लगा। तभी अचानक पूरा क्लब हिल गया, मानो भूकंप आ रहा हो। और इसी का फायदा उठाकर जेम्स इसे छोड़कर चलता बना। फिर निराश होकर ये पार्टी से जाने लगी तो इसे मिल गया एडी। इस बीच क्लब के अंदर टीवी पर न्यूज भी चल रही थी कि केमिकल फैक्ट्री में आग लग चुकी है, कई लोग मर चुके हैं और कई लोग डिसफिगर्ड भी हो चुके हैं, पर किसी ने भी न्यूज को सीरियसली नहीं लिया। हेलन अब भी जेम्स की ही बातें कर रही थी तो एडी ने भी अपने दिल की बात बोल दी कि जेम्स तुझे प्यार नहीं करता पर मैं करता हूँ। वो बड़ी स्पीड से आगे बढ़ रहा था तो हेलन ने उसे रोका। फिर वो सच में पार्टी से जाने लगी तो उसने देखा कि जेम्स और क्रिसी अपने कार्यक्रम में लगे हुए थे। तो यह है असली मामला। क्रिसी का चक्कर जेम्स के साथ चल रहा है और जेम्स चाहता है दो जगह चलाना, क्रिसी भी रहे और साइड में हेलन भी रहे। और हेलन की फीलिंग्स जानते हुए भी क्रिसी ने उसे अंधेरे में रखा, जबकि वो बता सकती थी, लेकिन नहीं बताया क्योंकि उसके मन में चोर था। बस वहीं से हेलन पूरी तरह टूट गई। जिसे जैसा समझा वो वैसा निकला ही नहीं। सारे दोस्त फेक निकले, अपने मतलब के लिए इसके साथ थे। रोते हुए ये घर पहुंची थी और घर आकर ढेर सारी शराब पीकर सो गई थी। फिर जो आगे हो रहा है वो आप देख ही रहे हो। रात की बात खत्म, अब आते हैं प्रेजेंट में। हेलन के पास क्रिसी का फोन आता है पर हेलन की आवाज साफ नहीं आ रही थी, इसलिए क्रिसी ने बोला कि जेम्स के घर आ जाओ, यहाँ पर सब सेफ है। अब ये क्रिसी की चाल भी हो सकती है हेलन का पत्ता साफ करने के लिए, क्योंकि ब्रॉडकास्ट में साफ साफ बोला जा रहा है कि घर से बाहर मत निकलो, अपने घरों में रहो, बाहर हालात काबू से बाहर हैं। पर क्रिसी ने तो हेलन को जेम्स के घर बुला लिया। अब साफ दिल से किया या मैले दिल से वो तो पता नहीं, बस ये पता है कि उसके कहने पर हेलन भी चल दी। लेकिन बाहर इसकी पड़ोसन तैनात थी। हालांकि इसे देखने के बावजूद भी पड़ोसन ने इसे इग्नोर कर दिया, वो माथा पीटने में लगी रही। तभी हेलन के पास आता है एडी, वो भी बुरी तरह इंजर्ड, और आते ही उसने दम तोड़ दिया। अब हेलन क्या करती, उसे छोड़कर वो लिफ्ट में चली गई कि तभी एडी फिर से उसके सामने आ गया, लेकिन इस बार ज़ॉम्बी बनकर। वो भी अंदर आ रहा था पर सही टाइम पर लिफ्ट बंद हो गई। तभी एक लड़की अपनी जान बचाते हुए लिफ्ट के ऊपर गिर गई तो हेलन ने ऊपर का डोर खोलकर उसे अंदर ले लिया। हेलन चाह रही थी कि अपने साथ उसे भी बचा ले, लेकिन वो भी बीच में ही मारी गई। तो उसे लिफ्ट के बीच में छोड़कर हेलन पहुंची पार्किंग में, लेकिन उसके जाते ही कार के अलार्म्स बजने लगे, यानी कि आसपास कोई घूम रहा है। वो एक थग था जिसे हेलन की कार चाहिए थी। गन पॉइंट पर वो चाबी मांग रहा था पर हेलन ने दी नहीं तो वो इसे पीटने लगा। पर इतने में वो लिफ्ट वाली लड़की रेंगते हुए वहां पर आ गई और क्योंकि अब वो एक ज़ॉम्बी थी तो आते ही उसने थग की टांग पर काट लिया। इस चक्कर में गोली चल गई और वो गोली लग गई थग को, जिससे वो भी मारा गया। फिर मौका पाकर हेलन कार में बैठी और कार से उसने लड़की को कुचल दिया, साथ ही थग को भी उड़ा दिया। लेकिन इस एक्शन की वजह से कार बंद पड़ गई। तभी सामने से एडी आ गया और पीछे से थग। दोनों के बीच में हेलन पिस जाती, इसलिए उसे कार से निकलकर भागना पड़ा। तभी हेलन के पास फोन आया जेम्स का, लेकिन ना तो जेम्स को हेलन की बात समझ आई और ना ही हेलन को जेम्स की। पर जेम्स बोल रहा था कि अपने घर पे रहो, बाहर मत निकलना, यानी कि क्रिसी के इरादे गलत ही थे। खैर हेलन को जेम्स की बात सुनाई नहीं दी, इसलिए वो बिल्डिंग से बाहर आ गई और बाहर आते ही उसने देखा कि एक ओल्ड कपल सामने वाले स्टोर में जा रहा था, तो उनके पीछे हेलन भी अंदर पहुंच गई। लेकिन इसके पीछे एक ज़ॉम्बी भी आने लगा, इसलिए हेलन ने दरवाजा ब्लॉक कर दिया। फिर वो कपल के पास पहुंची तो उसने देखा कि आदमी अपनी वाइफ को मारने वाला था, क्योंकि वाइफ ज़ॉम्बी बनने वाली है। वाइफ की गर्दन उसने अलग कर दी, लेकिन जैसे ही हेलन को देखा वो गुस्से से पागल हो गया। वो बोल रहा था कि ये सब तूने किया, तेरी वजह से हुआ, जबकि हेलन को पता ही नहीं कि ये क्या बात कर रहा है। हेलन उससे बात करके उसे समझाती, पर बात करने के मूड में वो था ही नहीं, सीधा गोली चला रहा था। इसलिए हेलन को बेसमेंट के अंदर जाकर खुद को लॉक करना पड़ा। नीचे भी एक दरवाजा था, लेकिन वो हेलन से खुला नहीं। तभी उसने सुना कि किसी ज़ॉम्बी ने उस आदमी को चीर डाला। सीढ़ियों पर उसका खून बह रहा था। ऊपर गई तो पता चला कि ये काम किया एडी ने। एडी ने अब भी इसका पीछा नहीं छोड़ा। उससे बचकर वो बाहर भागी तो किस्मत से बाहर उसे मिल गई एक पुलिस कार। लेकिन बदकिस्मती ये थी कि पुलिस वाला भी ज़ॉम्बी बन चुका था। एक लड़का उससे मदद मांगने आया तो बेचारे को अपने ऑर्गन्स बाहर निकलवाने पड़े और उसके साथ जो दो लड़कियां थी उन्हें भागना पड़ा। ये देखकर तो हेलन भी पीछे की तरफ भागी और ऐसे ही बचते बचाते फाइनली पहुंच गई जेम्स के घर। लेकिन उसे देखते ही क्रिसी जोर जोर से चिल्लाने लगी। तभी पीछे से जेम्स आया और बिना कुछ पूछे उसने दो गोलियां मारकर हेलन को ढेर कर दिया। ऐसा क्यों किया वो जानने के लिए हमें फिर से जाना होगा पिछली रात में, जब ये घर जाकर दारू पी रही थी। दारू के साथ इसने सारी नींद की गोलियां भी खा ली थी, जिस वजह से रात में ही ये मारी गई थी। फिर जब एडी घर पहुंचा था तो उसे इसकी लाश मिली थी। उसने पूरी कोशिश की थी कि ये जाग जाए, पर तब तक ऑलरेडी टाइम निकल चुका था। फिर एडी ने फोन करके एम्बुलेंस बुलानी चाहिए, लेकिन तभी केविन आ गया, वो भी ज़ॉम्बी केविन। उसने एडी के ऊपर अटैक कर दिया, फिर सारा खून खराबा हुआ। इसके थोड़ी देर बाद हेलन फिर से जिंदा हो गई थी, सुबह साढ़े चार बजे एज अ ज़ॉम्बी। जी हाँ, ये सायरन सुनकर नहीं जागी थी, बल्कि दोबारा जिंदा हुई थी ज़ॉम्बी बनकर। और उसके बाद से जो भी हमने देखा वो सारा इसका पॉइंट ऑफ व्यू था। जबकि अगर किसी इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, जैसे क्रिसी और जेम्स के, तो हेलन दिख रही है ज़ॉम्बी। तभी तो जेम्स ने इसे शूट किया। यही वजह है कि पड़ोसन ने इसे देखकर इग्नोर कर दिया था, क्योंकि ये भी ज़ॉम्बी ही थी। और क्रिसी और जेम्स फोन पर इसकी बात समझ नहीं पा रहे थे, क्योंकि ये बोल नहीं रही थी, बस गुर्रा रही थी। थग भी इसे इसलिए पीट रहा था क्योंकि ये थी और वो ओल्ड मैन भी इसलिए गोलियां चला रहा था कि ये सब तुमने किया, तुम्हारी वजह से हुआ। अब ये बहुत ही यूनिक सा कॉन्सेप्ट हमें दिया जा रहा है कि ज़ॉम्बीज़ को पता ही नहीं होता कि वो ज़ॉम्बीज़ बन चुके हैं, उन्हें लगता है कि हम तो इंसान ही हैं। हालांकि इस एपिसोड के हिसाब से ही कई सारे लॉजिक्स इस कॉन्सेप्ट के खिलाफ जाते हैं, पर अभी के लिए हम उन्हें इग्नोर कर देते हैं पड़ोसन की तरह। फिलहाल मेन बात यह है कि एडी इसे मारने के लिए इसका पीछा नहीं कर रहा, बल्कि वो इसके साथ रहना चाहता है, इसलिए पीछा कर रहा है। तो भी उसने ओल्ड मैन को मारा था और अब भी वो इसके साथ साथ है। पीछे से आकर उसने जेम्स के चीथड़े कर दिए। बची क्रिसी तो दोनों ने साथ मिलकर उसे लपेट लिया। ये देखो क्रिंज। इसी के साथ ये एपिसोड हुआ खत्म। तो इस सीजन में एक चीज बड़ी कॉमन चल रही है, वो है आखिरी का ट्विस्ट। ये एपिसोड देखो तो उतना खास नहीं लगता, लेकिन जब आखिर में ट्विस्ट आता है तो भरपाई हो जाती है। हालांकि कई जगहों पर लॉजिक की कमी थी, जिस वजह से ये एपिसोड मार खाता है और स्टोरी भी बार बार डिस्टर्ब होती है पिछली रात के फ्लैशबैक्स की वजह से, जो कई बार बेवजह भी आ जाते हैं एक दो मिनट के लिए। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही पूरा पास समझा दिया था। बाकी आप बताइए आपको ये एपिसोड कैसा लगा? ये जो नया ज़ॉम्बी कॉन्सेप्ट आपने देखा, इसके बारे में क्या कहना चाहोगे? इसमें तो स्पाइडर भी ज़ॉम्बी बन रहे थे, तो क्या कीड़े मकोड़े भी बन रहे होंगे? मक्खी ज़ॉम्बी, मच्छर ज़ॉम्बी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो, ताकि नोटिफिकेशन भी आपके पीछे पीछे चलती रहे। और ज़्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैं आपसे मिलूंगा अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए सबको बाय।